हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए ये जाली वाला पैटर्न लेके आई हूँ। ये देखिए, इससे आप अपने समर के लिए कोई भी प्रोजेक्ट बना सकते हैं या फिर इसे आप बॉर्डर में भी डाल सकते हैं। जैसे लेडीज़ कार्डिगन अगर बनाएं तो उसकी बॉर्डर में भी आप डाल सकते हैं, या बच्चों की स्वेटर वगैरह में बॉर्डर में जहाँ पे जाली वाला डिज़ाइन की ज़रूरत होती है वहाँ पर आप इसको डाल सकते हैं। देखिए ऐसे करके आएगा ये। या तो आप इसको जो कॉटन के थ्रेड आते हैं जिनसे क्रोशिया भी करा जाता है उसका यूज़ करके भी आप इससे एक सुंदर सा टॉप बना सकते हैं। बहुत सुंदर लगती है ये बिनाई। ये देखिए इस तरीके से आती है कुछ, ये ऐसे करके दिखेगी और जाली जाली है इसमें सारी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे बनेगा ये। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें इवन नंबर में फंदे डालने हैं। इवन नंबर मतलब जैसे तीस फंदे हो गए, बत्तीस फंदे हो गए, चौंतीस फंदे हो गए, तो इस तरीके से हम फंदे डालेंगे। अब देखिए ये फर्स्ट रो है हमारी, सीधी तरफ है। पहला फंदा हम इसका सीधा बिनेंगे, उसके बाद हम धागे को आगे करेंगे, जाली आएगी यहाँ पर, और इन दो फंदों को पीछे की तरफ से सीधा बिन देंगे। ऐसे पीछे की तरफ से डाला और इन्हें सीधा बिन दिया। ये फर्स्ट रो है मेरी, तो थोड़ा सा टाइट हो रही है, ऐसे करके। फिर से हम धागे को आगे करेंगे और ये पीछे की तरफ से इन दो फंदों को सीधा बिनेंगे, ऐसे करके। फिर धागे को आगे करेंगे और ये दो फंदे पीछे की तरफ से सीधे बिन देंगे। फिर धागे को आगे करेंगे और ये दो फंदे पीछे की तरफ से सीधे बिनेंगे, ऐसे करके। फिर से धागा आगे करा और ये दो फंदे ऐसे पीछे से एक साथ लेके सीधे बिने। तो अब ये पूरी रो हम इसी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। लास्ट में बताती हूँ आपको, बाकी हम सारे फंदे ऐसे ही बिन लेंगे। एंड में तीन फंदे बचे हैं हमारे, इसको भी देखिए धागा आगे करा, इन दो फंदों को तो हम पीछे की तरफ से ऐसे सीधा बिनेंगे, अब ये लास्ट का फंदा बचा है, इसमें हम यहाँ पे जाली नहीं डालेंगे, ये लास्ट का फंदा है, इसको हम ऐसे ही सीधा बिनेंगे, लास्ट में जाली नहीं डालेंगे, नहीं तो एक फंदा बढ़ जाएगा हमारा। तो ये फर्स्ट रो हमारी कंप्लीट हो गई है। सेकेंड रो है, सेकेंड रो रॉन्ग साइड है हमारी, इसको हम पूरा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। इसको हम पूरे फंदे ऐसे उल्टे उल्टे बिनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। देखिए ये जाली वाला फंदा है, इसको भी हम ऐसे करके उल्टा बिनेंगे, तो ये पूरे फंदे उल्टे उल्टे बिन लेंगे। अब थर्ड रो है हमारी, राइट साइड है, सीधी तरफ है। देखिए पहला फंदा उतारा। अब हमने यहाँ पे, पिछली बार हमने यहाँ जाली डाली थी, अब हम इस एक फंदे को आगे के एक फंदे को सीधा बिन लेंगे, जाली हमारी यहाँ पे डलेगी, तो धागे को आगे करेंगे और फिर वही इन दो फंदों को पीछे की तरफ से एक कर लेंगे ऐसे। फिर धागा आगे करा और इन दो फंदों को पीछे की तरफ से एक साथ लेके सीधा बिन दिया। फिर से धागा आगे करा और इन दो फंदों को पीछे की तरफ से सीधे बिना। तो बस अब यही रिपीट करना है हमें, धागा आगे करके और दो फंदे एक साथ लेके सीधे बिन देने। पूरी रो इसी तरीके से हम कंप्लीट कर लेते हैं। अब एंड में देखिए हमारे ये चार फंदे हैं, तो हम ऐसे ही करेंगे, धागा आगे करा, इन दो फंदों को तो हम ऐसे करके पीछे से एक कर लेंगे इस तरीके से। और अब ये लास्ट के दो फंदे हैं, इनको हम ऐसे ही बिन लेंगे, धागा आगे नहीं करना है इन लास्ट के दो फंदों में, इनको हम ऐसे ही बिनेंगे। देखिए थर्ड रो भी कंप्लीट हो गई है मेरी। अब फोर्थ रो पूरा हम उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। इसमें हम सारे फंदे उल्टे उल्टे बिन लेंगे। जब इन्हीं चार रोज को आप आगे कंटिन्यू करते जाएंगे तो आपको डिज़ाइन कुछ इस तरीके से दिखेगा, ये ऐसे आ जाएगा। जब आप बस यही चार रो बार बार आपको रिपीट करनी है तो ऐसा दिखेगा ये। Thank you.